दोस्तों Paytm एक सुनहरा मौका लेकर आया है Paytm service agent बनने का। Paytm service agent बनकर दिन के हजारों रुपए तक कमाए जा सकते हैं part time काम करके बिना investment के। अब सवाल आता है कि Paytm service agent कौन बन सकता है, Paytm service agent बनने के बाद क्या करना होगा, Paytm service agent के लिए किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं, जानेंगे इस video में। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले गाइस आप लोगों को गूगल पे आना है और Paytm service agent type करना होगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे मैंने Paytm service agent type किया है। इसके बाद फर्स्ट लिंक जो आएगा आप लोगों के सामने, get an opportunity to earn with Paytm, इस पर आप लोग को सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सबसे फर्स्ट में कहा जा रहा है Paytm से कमाई का मौका पाएं। ओके, आज ही Paytm service agent बने और डिजिटल क्रांति का मार्ग प्रशस्त करें। सो यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोग जो है रोज़ाना एक हज़ार रुपये तक अर्न कर सकते हो और मंथली आप लोग तीस हज़ार रुपये तक अर्न कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा अतिरिक्त आय के रूप में तीस हज़ार तक कमाना चाहते हैं, आज ही Paytm service agent बने और अपनी शर्तों पर कमाई शुरू करें। इसे full time, part time या फिर flexi time कमाई का अवसर बनाएं। Paytm service agent program उन सभी के लिए है जो स्वतंत्रता और लचीलेपन के साथ अतिरिक्त पैसा कमाना चाहते हैं। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा कि एक हज़ार रुपये रोज़ाना आप कमा सकते हो और मंथ में तीस दिन होते हैं, मतलब तीस हज़ार रुपये आप जो है बड़े ही आसानी से part time, full time जैसा भी आप करना चाहते हो उस प्रकार से करके आप इसे अर्न कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आप लोगों को आ, क्या करना पड़ेगा इसके अंदर यहाँ पे बताया गया है। सो आप लोगों को अधिक से अधिक Paytm के साथ और व्यापारियों को जोड़ना होगा। साथ ही जो Paytm के उत्पाद हैं उन्हें आप लोगों को जो है उत्पाद मतलब जो प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट कौन-कौन से हैं यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा, जैसे कि क्यू आर कोड, ये आप लोग जो है दुकानों पे जाके लगाना होगा आप लोगों को। इसके बाद जो Paytm का ध्वनि बॉक्स होता है, जैसे कि कोई भी ट्रांजैक्शन होती है, जैसे एक हम शॉप पे जाते हैं, हम अगर ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो वहाँ पे एक साउंड बॉक्स लगा होता है जिससे मर्चेंट को या फिर दुकानदार को पता चल जाता है कि अच्छा मेरे अकाउंट में इतने रुपये रिसीव हो गए हैं। सो एक ध्वनि बॉक्स आता है जिसे हम लोग साउंड बॉक्स भी कहते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो स्वाइप करने वाला मशीन होता है वो भी अपना Paytm का है, इसके बारे में भी आप लोग बता बता सकते हो और इसे भी आप लोगों को बेचने का काम करना होगा। इसके बाद Paytm का फास्टैग आता है। फास्टैग आप लोगों को पता होगा, जब आप कभी सफ़र करते हो तो अगर आपके पास चार पहिया वाहन है तो आप लोगों को फास्टैग लगवाना मैंडेटरी है, क्योंकि अगर टोल प्लाज़ा आता है बीच में रास्ते में तो आप लोगों को फास्टैग भी देना पड़ता है। तो इसके बारे में भी आप लोग बता सकते हो। और ये जो प्रोडक्ट है चार प्रोडक्ट, इन्हीं का आप लोगों को बेचने का काम करना होगा। और इन सब प्रोडक्ट को जब आप लोग बेचोगे या फिर कहें कि इनका सर्विस आप जब दोगे, जैसे कि आप क्यूआर कोड अगर किसी की दुकान पे जाके लगाते हो तो उसके बदले में आप लोगों को Paytm कमीशन देगा, उसी के थ्रू आप लोग अर्न करोगे। सो आई होप ये आप लोगों को इतना क्लियर हो गया होगा। इसके साथ ही दोस्तों आप लोग Paytm service agent बन के अगर आप लोग जो है किसी का इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करते हो, डीटीएच बिल पे करते हो, मोबाइल रिचार्ज करते हो, बस का ट्रेन का टिकट बुक करते हो, तो इस पर भी आप लोगों को कमीशन मिलने वाला है। यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हो। और यहाँ पे आप लोगों को अभी शुरू करने के लिए क्या-क्या ज़रूरत होगा यहाँ पे बताया गया है, आप लोग देख सकते हो। आपकी आयु 18 या उससे अधिक होनी चाहिए। इसके बाद आपके पास एक एंड्रॉयड स्मार्टफोन होना चाहिए। इसके साथ ही संचार एवं नेटवर्किंग कौशल रखें, आपके पास ज़रूर होगा। ओके, इसके बाद यहाँ पे कहा गया है कि अगर आप एक Paytm Service Agent बनना चाहते हो तो इनका एक वेबिनार है जिसे आप लोग अटेंड कर सकते हो। अगर आप पहले से Paytm Service Agent हो तो आप जो है ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आप जो है जानना चाहते हो Paytm Service Agent के बारे में, वेबिनार देखना चाहते हो तो यहाँ पे लिंक दिया गया है, आप लोग देख सकते हो। इस पेज का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ प्रशंसा पात्र जिन्होंने Paytm Service Agent बन के कुछ अचीव किया है, अपने बारे में उन्होंने फीडबैक दिया है, Paytm Service Agent के बारे में उन्होंने फीडबैक दिया है, तो यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हो। इसके बाद आगे कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आप लोगों के द्वारा पूछे जाते हैं, Paytm का, Paytm ने इसका जवाब दिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैं क्या करूँगा। अगर आप जो है एक सर्विस एजेंट बन जाते हो तो आपको क्या करना होगा। एक बार जब आप सर्विस एजेंट बन जाते हो तो आपके पास एक विकल्प होगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे आप लोगों को दुकानों पे क्यूआर कोड डालना होगा, जो Paytm का all in one QR code आता है उसे आप लोगों को चिपकाना होगा, उसके बदले में आपको Paytm कमीशन देगा। इसके बाद साउंड बॉक्स, मशीन कार्ड जैसे हमारे उत्पादों को अपसेटिंग करना, मतलब आप लोगों को जो है साउंड बॉक्स और जो कार्ड मशीन होते हैं उनके बारे में बताना होगा और उनको भी बेचना होगा। इसके बाद ग्राहकों के लिए मोबाइल फ़ोन रिचार्ज करके, बिजली बिलों का भुगतान करके, train flight hotel ticket book करके कमीशन कमाएं। तो आप लोग अगर Paytm Service Agent बन जाते हो, आप लोग जो रोज़मर्रा के जो रिचार्ज करते हो, आप लोग बिल पेमेंट करते हो, चाहे वो अपना हो या किसी और का हो, उसके बदले में आप लोगों को Paytm से कुछ नहीं मिलता है, लेकिन सर्विस एजेंट बनने के बाद आप लोगों को कमीशन मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे कौन आवेदन कर सकता है, तो मैंने आप लोगों को बताया कि कोई भी आवेदन कर सकता है जिसकी उम्र 18 साल हो और उसके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन हो। अब यहाँ पे आप लोगों को सवाल आ रहा होगा कि Paytm Service Agent बनने के लिए हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, आप लोगों को अपने आधार कार्ड की कॉपी यहाँ पे सबमिट करनी होगी, आपके उच्चतम शैक्षिक प्रमाण पत्र की प्रति, आप लोग आप लोगों को जो हायर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसका आप लोगों को मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करना होगा। जैसे आपने टेंथ कर रखा है, ट्वेल्थ कर रखा है, ग्रेजुएशन कर रखा है, तो उसका आप लोगों को यहाँ पे एक प्रति अपलोड करना होगा। इसके बाद एक और सवाल काफ़ी ज़्यादा Paytm से पूछा गया है, क्या मैं Paytm के अलावा अपना खुद का व्यवसाय कर सकता हूँ? जी हाँ, यहाँ पे इन्होंने कहा है Paytm सेवा एजेंट होने के नाते आपको लचीले समय का लाभ मिलता है। सो आपके पास जब भी समय है ना, आपका जो मुख्य व्यवसाय है उसके बाद जो भी समय मिलता है आप जो है Paytm service agent के रूप में उसे सर्व कर सकते हो। ओके, इसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि आपको किस प्रकार से आपका जो पे आउट है वो दिया जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे। सो यहाँ पे मैं आप लोगों को फिर से पढ़ के बता देता हूँ। इस आय के अवसर के साथ आप आसानी से तीस हज़ार रुपये प्रति माह या उससे भी अधिक कमा सकते हो, जो आपके समय और कई व्यापारियों के साथ जुड़ने के प्रयासों पर निर्भर करता है। अधिक व्यापारी का अर्थ है अधिक धन। पे आउट आपके द्वारा बेची जाने वाली सेवाओं का आधार है। कुछ सेवाओं का भुगतान तत्काल होता है, कुछ साप्ताहिक और कुछ मासिक। तो इन्होंने बताया है कि आप जितने कस्टमर्स को, जितने व्यापारियों के साथ आप जो है मिलोगे, उन्हें अपनी सर्विस के बारे में बताओगे, Paytm की सर्विस के बारे में बताओगे और जो प्रोडक्ट है उन्हें सेल करोगे, तो उतना आप लोग जो है अर्न कर सकते हो यहाँ से। और इसका जो पे आउट होगा वो कई केसेस में तत्काल होता है, कई केसेस में आपको जो है वीकली पेमेंट किया जाता है और कई केसेस में आप लोगों को मासिक मतलब मंथली पेमेंट किया जाता है। अधिक जानने के लिए आप लोगों को वेबिनार के बारे में मैंने बताया था। यहाँ पे आप लोगों को एक वेबिनार ये लोग कंडक्ट करते हैं जिसके बारे में आप लोगों को सारी चीज़ें बताई जाती है। तो इसे आप लोग जो है ज्वाइन कर सकते हो अगर आप बनना चाहते हो। यहाँ पे लिंक दिया गया है, ये लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। ओके, अब बात करते हैं आप लोग किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हो Paytm service agent बनने के लिए। आप लोगों को एक फॉर्म भरना होगा Paytm service agent बनने के लिए। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, अभी अप्लाई करने का ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। इस पे आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे बनने के लिए इस फॉर्म को भरें Paytm सेवा एजेंट, यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। तो सबसे पहले इस फॉर्म के अंदर आप लोगों को अपना नेम भरना है। इसके बाद आप लोगों को अपना लिंग मतलब जेंडर सिलेक्ट करना है। इसके बाद अपना राज्य आप लोगों को सिलेक्ट करना है। इसके बाद शहर आप लोग किस सिटी से बिलोंग करते हो, पिन कोड आप लोगों को यहाँ पे भरना होगा। इसके बाद ईमेल आप लोगों को यहाँ पे भरना होगा। इसके बाद अपना संपर्क नंबर आप लोगों को भरना होगा। जितने भी डिटेल मांगे गए हैं सभी को भरना इंपॉर्टेंट है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे आप लोगों को सिलेक्ट करना होगा। आप लोगों को कुछ इस प्रकार का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे आप लोगों को tenth, twelfth, degree and diploma का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो आप जो भी हो, आपने आपकी शैक्षणिक योग्यता जो भी है आप लोगों को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को वेबिनार का सत्र चूज़ करना होगा, मतलब कि आप लोगों को वेबिनार में जुड़ना होगा। मंगलवार सुबह 11 बजे आप जुड़ सकते हो, गुरुवार सुबह 11 बजे जुड़ सकते हो, यहाँ पे शनिवार सुबह 11 बजे आप जुड़ सकते हो। तो यहाँ पे कोई भी एक सत्र आप लोगों को चूज़ करना है। इसके बाद आप लोगों से पूछा जा रहा है कि आपको हमारे बारे में कैसे पता चला। तो यहाँ पे आप लोगों को चार ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, गूगल, सामाजिक मीडिया, विज्ञापन, परिवार या दोस्त। तो आप लोगों को सामाजिक मीडिया पे क्लिक कर देना है। इसके बाद सारे फॉर्म को, जैसे मैंने आप लोगों को बताया है, सारे डिटेल को आप लोगों को अच्छे से फिलअप कर देना है। इसके बाद प्रस्तुत करना ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इस पर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। अगर आपने फॉर्म में कहीं गलती कर दी है तो आप रीसेट का भी ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हो। आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। आपको धन्यवाद, फॉर्म जमा किया, जैसे ही आपके विवरण की समीक्षा करेंगे हम आपसे संपर्क करेंगे। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जैसे ही आपके द्वारा जो भी फॉर्म सबमिट किया गया है उसमें जो भी आप लोगों ने डिटेल भरा है उसका जब भी ये वेरीफाई करेंगे उसे, तो ये आप लोग से संपर्क करेंगे, यहाँ पे कहा गया है। और यहाँ पे आप लोग अगर कोई और फॉर्म दर्ज करना चाहते हो तो आप लोग कर सकते हो इस लिंक के थ्रू। डिस्क्रिप्शन में इस फॉर्म को भरने का लिंक आप लोगों को दे दिया गया है, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से भी इस फॉर्म को भर सकते हो। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। अगर कोई भी डाउट है Paytm Service Agent बनने से संबंधित तो आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछेगा, उसका आंसर मैं ज़रूर करूंगा। सो आई होप दोस्तों आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट video में। इसी प्रकार का इंफॉर्मेशन पाने के लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना है।